मालकिन, आप मंदिर में दिया नहीं जलाती हो क्या? नहीं, क्यों? मालकिन, मंदिर में रोज दिया जलाना चाहिए अरे मैंने वो फैंसी लाइट्स लगाते रखी है, वह ही जला देती हूँ मालकिन, मंदिर में दिया जलाने से घर में पॉजिटिविटी आती है और बरकत भी आती है अच्छा फिर तुम जला दिया करो जी मालके अरे बिंकी बातों ये बातों मैं पता ही नहीं चला कब शाम हो गई सुप्रिया मैं बस अभी आई क्या हो पिंकी सब कुछ ठीक तो है ना तो मैंसे यू अचानक उठकर चली गई मैं अपने घर के मंदिर में दिया जलाने गई थी बिंकी तुम ये सब मानती हो हाँ बिलकुल मानती हूँ और सभी अपने घर के मंदिर में दिया जलाते है पर मैं तो नहीं जलाती चल जूटी अरे नहीं मैं सच पूल रही हूँ लेकिन हाँ पिछले दो चार दिनों से मेरा नौकर वो दिया जलाने लगा है क्या? सुप्रिया वो तुम्हारा घर है तुम अगर अपने घर में खुद दिया जलाओगी तो तुम्हारे घर में बरकत होगी मेरा नौकर भी यही कह रहा था और वैसे भी अभी माता रानी की नवरात्री चल रही है अभी अगर तुम मा के सामने सच्चे मन से दिया जलाओगी तो तुम्हारी हर कष्ट दूर होगी तुम्हारी हर इच्छा पूरी होगी पिंकी, ये दिया जलाने से कुछ भी नहीं होता अपनी इच्छा को पूरी करने के लिए हमें खुद मेहनत करनी पड़ती है पहले मैं भी ऐसा ही सोचती थी पर एक दिन बाबा भगवान का दिया सब कुछ है हमारे पास पर पता नहीं सारा पैसा कहां चला जाता है एक भी दिन ऐसा नहीं जाता जब पती के साथ जगड़ा ना हो मेरे घर में सुधार लाने के लिए कोई उपाई बताईए बेटी तुमारे घर में बहुती नेगटिविटी है जब मैंने तुमारे घर में कदम रखा था तभी मैंने देख लिया कि तुमारे घर में दिया नहीं जल रहा थे बाबा हम दिया नहीं जलाते बेटी जिस घर में दिया जलता है उस घर में मातारानी का वास होता है बरकत सुक्ष सर्मिनिती बनी रहती है अगर तुम दो टाइम दिया नहीं जला सकते तो तुम्हें शाम के समय दिया जरूर जलाना चाहिए फिर देखना तुम्हारे जिवन से मायोसी दुख बादल हटकर सुक और खुशियों में बदलते हैं फिर तुम्हारे जिवन में खुशिय खुशिय होगी उस दिन के बाद मैंने बाबा के कहने पर घर में दिया जलाना शुरू करती है और उसके बाद से मेरे घर में उजाला ही उजाला है मैं ये नहीं कहती कि दिया जलाने से कभी कोई दुख नहीं आएगा पर दिया जलाने से मां हमें हर बुरे से बुरे वक्त का टेट के सामना करने की शक्ति प्रदान करती है इसलिए आज से ही अपने घर में दिया जलाना शुरू करतो हर नतीजा कुछ तिनों में ही तुम्हारे सामनी होगा तुम्हारे सामनी होगा